हलो फ्रेंड्स विल्कम बेक्ट में चैनल में इसने हैं आज मैं आप से इस्टे लिए प्लांट के बारे में बात करूंगे तो विंटर का बहुत ही खुब्सूरत प्लांट होता है और लगभग सिर्टय दिसमबर से इसमें फ्लाओनगी स्टार्ट हो जाती है और अब इसको कटिंग शेण्स से दोनों तरह से ग्रोव कर सकते हैं यह जंहें तो आप इसको नरशąरी से बेभी प्लांट लाकर भी लगा सकते हैं मैं इनके कुछ बेभी प्लांट्स लेकर आई थी नर्शरी से और कुछ तो मैंने कटिंग से लगाया हैं जो मेरे लाश्ट येर की प्लांट बचे हुए थे तो मैंने उसमें से कटिंग लगाई थी सौरी आज हमारे घर के बगर में कंस्ट्रक्शन के काम चल रहा तो बहुत ज्यादा सोर हो रहा है और मुझे वीडियो बनाने में काफी दिक्कत होती है क्यों कुछ न कुछ चलता ही रहता है तो वीडियो लगता है तो वीडियो को लाएक करें Ч00 को सब्स्क्राइब करें सेयर करें और कमेंट भी करें नहीं चुन सेनुलन को जगाते क्यों हम को अच्छे दिहान देना है कि इसलीडियो दॉने पला कर upfront कंपोस्ट और एक भाग सेंड तीनों को मिक्स करके इसकी मिट्टी बनाएं कंपोस्ट में आप गोबर की खाब या फिर वर्मी कंपोस्ट एड कर सकते हैं और थोड़ा सा फंगिसाइड पाउडर भी इसमें मिक्स कर दीजिए बहुत ही अच्छी ग्रोथ होगी क्योंकि थोड इसको मिलाएं थोड़ा सा अपने मिट्टी में और बेच बेच में उसका इस्प्रे भी करते रहें प्लांट पर तो आप इनको चाहें जिस तरह से ग्रो करें काफी अच्छी है निए फ्लावरिंग आपके प्लांट में सौरी गार्डन में करेंगे तो मैंने भी कुछ प्ल इनको और कि मैंने सारे कटिंग से ग्रोब कि एनको तो सबस्पहले में इसको मिट्टी के बात करते हैं एक भाग मिट्टी एक भाग सेंड और एक फार्ग कमपोस्तू करकि िसकी मिट्टी तयार करनी है और उसमें आप चाहे तो एक-बैशमत चाइपति भी जो यूज तो होती है हमारे किचन में तो आप उसको भी यूज कर सकते हैं काफी अच्छा रहता है और अगर आप केमिकल करना चाहते तो आप इसमें डी-एपी के भी दो-चारदाने डाल सकते हैं तो मैं तो करती केमिकल का यूज इसलिए मैं ज्यादा यानि आप लोगों को बताती भी नहीं हो केमिकल के बारे में मैं अपनी जो किचन वेस्ट कंपोस्ट होती है और गोबर की खाद होती है उसी को अपने गार्डन में यूज करती हूं और मिर्टी इसके हमेशा मॉयष्ट रखे एकदम बिल्कुल गीली भी नहीं होना चाहिए मिट्टी अर बिल्कुल एकदम सूखनी भी नहीं चाहिए तो काफी है यह हल्दी रहेंगे प्लांट नहीं तो फृर क्या होता है जैसे मिट्टी अगर ड्राई हो जाती है तो इसकी पतिया नीचे की ड्राई होती जाती है फिर खराब दिखने लगता है तो इस जिसका ध्यान रखना है मिट्टी को थोड़ा सा हमेशा मौइस्ट रखें तो बहुत अच्छे ग्रोध करते हैं और काफी अच्छे हेल्दी भी हफते में गार्डन में अपने जो लिक्विट फर्टिलाजर डालती हूं तो इसा भी प्रांस्पंट दे देती हूं थोड़ा-थोड़ा सा काफी अच्छी फ्रावरिंग होती है काफी अच्छी कलियां आती है और फ्रावर को कलर भी बहुत खुबसूरत होता है तो अब द बहुत ज्यादा है फ्रावर और बीट पीच में आप इसमें नीमायल के भी स्प्रे करते रहें तो प्लांट अच्छे हेल्दी रहेंगे कोई पेश्ट बगएर भी नहीं लगेगा तो इस तरह से इनकी केयर करें और दूप इसको बहुत ही जरूरी है तो आप इसको लगब मार्ज अपरेल तक आपके गार्डन फ्लावरीं करते रहेंगे और आप अगर सेफ करना चाहते हैं प्लांट को तो आप इनके जो नीचे ट्यूबर्स होते हैं आप उनको भी कलेक्ट करके रख सकते हैं या फिर आप उनको उसी गमले में पड़े रहने दीजिए बीच-बी अगर अभी फरवरी में आप इसकी कटिंग लगा देंगे तो दो महिने में आपकी कटिंग अच्छी तयार हो जाएगी और प्लांट सुदर फिर जब रेनी सी जना जाएगा तो काफी जल्दी न्यों फ्लावरिंग इस्टार्ट हो जाती है तो आप इसको ऐसे भी सेव करक लोग अच्छा लोग देते हैं और अभी जैसे कि हमारे क्रेसंतिम सारे खतम हो गए हैं तो लगबख खतम होने वाले हैं तो डहलिया काफी दिनों तक अभी चलेंगे और पिटूनिया और यह झा जानिया के जो फ्लावर है यह लगबख अपरेल-माई तक चलते रहते हैं पीटूनिया प्लावर के मार्च के बाद लेकिन गजानिया की के फ्लावर लगबञब अप्रैल तक मेरे लश्ट यह जू तक गये । फ्लेंड उन्हों कि थी प्लावर करेंगें तो इस तरह से इनके इस तो तक भी फ्लावरिंग होगी और गार्डन को काफी खुबसूरत लूप देंगे तो इस तरह से आप इनकी केयर करिए बहुत ही अच्छे होते हैं और बहुत खुबसूरत होती हैं और देखिए कितने सारे प्लांट बने लगाए हैं एक प्लांट मेरे सेकंड फ्लोर पर भी जो मैंने आप लोग के साथ सेयर की और नीचे से देखिए इसका ट्रंक यह कितना ज्यादा मजबूत है बहुत अच्छा है नहीं हेल्दी है यह एकदम मोटी मोटी से ब्रांच है इसकी बिल्कुल भी यह बिल्कुल मेरे दो अंगलियों के बराबर इसकी मोटाई है जो इस प्रेंट भी करिए और बिल आइकन को भी प्रेस कर दीजे ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियों को नोटिफिकेशन मिलती रहें थैंक्यू प्रेंट्स बाई